एक जन्वरी को बदल जाएगी इन तीन राशियों की किस्मत ग्रहगोचर ऐसे करेंगे कमान। इस बार नए वर्ष 2023 की शुरुआत दो बहुत ही शुब योगों में हो रही है। पंचांग के अनुसार एक जन्वरी 2023 को सुबह साथ बचकर 23 मिनिट तक शिव योग रहेगा। इसके बाद सरवार्थ सिध्धी योग आरंभ होगा जो अगले दिन दो जन्वरी 2023 को सुबह 6 बचकर 55 मिनिट तक रहेगा। इनके अलावा इस दिन कई अन्य योग भी बन रही हैं। इन तीन राशियों के लिए शुब रहेगा नया वर्ष। व्रिशब राशी जिन लोगों की राशी व्रिशब है उनके लिए यह गोचर अनुकूल रहने वाला है। लंबे समय से अटके हुए काम पूरे होंगे। यदि आप बिजनेस करते हैं तो बिजनेस का विस्तार होगा। प्राइवेट एम्पलॉईज का प्रमोशन होने की संभावनाएं बन रही है। फैमिली के लिहाज से भी समय अच्छा रहेगा। कन्या राशी, सरवार्थ सिध्धी योग और शिव योग दोनों के ही प्रभाव से कन्या राशी के लिए आने वाला समय अच्छा सिध्ध होगा। उन्हें हर कदम पर भाग्य का साथ मिलेगा। उनका क्रियर सफलता की नई उडान भरेगा। साथ ही पुराना फंसा हुआ पैसा भी वापिस मिलने की संभावनाएं बन रही है। कन्या राशी वाले कोई नई प्रॉपर्टी भी खरीच सकते हैं। कुम्भ राशी जन्वरी में शनी का गोचर होने से कुम्भ राशी के लिए लिए शनी की साढ़े साती का तीसरा चरण आरंभ होगा। फिर भी कुम्भ राशी के जातकों के लिए आने वाला समय बहुत ही बहतरीन बीतेगा। वे जो भी पाना चाहेंगे, पालेंगे, हालांकि उन्हें थोड़ी ज्यादा मेहंत करनी पड़ेगी। प्रेम संबंधों में भी उन्नती होगी, रिलेशन्शिप को विवा संबंध में बदल पाएंगे।